प्रदेश में भजनलाल शर्मा की डबल इंजन सरकार बन चुकी है, भारी मतों से विजयी, प्रचंड मतों से विजयी हुई है और लेकिन युवा जो हैं pharmacist भर्ती को लेकर लगातार आंदोलन हैं। आज भी यहाँ पे स्वास्थ्य भवन पहुँचे हैं, सैकड़ों प्रदेश से विभिन्न अंचलों से आए हुए सैकड़ों जो pharmacist हैं वो यहाँ पहुँचे हैं। कुछ मांगे उनकी यहाँ पे मांगी है और उनका प्रतिनिधिमंडल है वो अंदर मंत्रालय से मिलकर आया है। हम बात करेंगे कुछ जो यहाँ पे अभ्यर्थी मौजूद हैं, pharmacist मौजूद हैं, उनसे कि आखिर में क्या मांग है, क्या इनको आश्वासन मिला। अंदर मुख्यमंत्री सीएम से भी मुलाकात हुई है, गजेंद्र सिंह खींवसर जो है उनसे मुलाकात हुई है। सर, सबसे पहले तो मैं आपका नाम जानना चाहूँगा,
पुष्पेंद्र सिंह जादौन।
क्या पूरा मामला है, क्यों यहाँ पे पहुँचे हैं आप,
सर, हम लोग सब प्रदेश भर से आए हुए pharmacist हैं और pharmacist भर्ती 2023 के लिए संघर्षरत हैं लगातार। अभी कांग्रेस गवर्नमेंट में तो हम हमारे साथ न्याय नहीं हो सका। अब बीजेपी गवर्नमेंट से हमारी उम्मीद है और अभी सरकार का गठन हुआ उस समय हम मिल लिए थे। एक बार आज हम लोगों ने निज निवास पे जाके मुलाकात की है, सीएम साहब से भी, हेल्थ मिनिस्टर साहब से भी। तो दोनों का काफ़ी सकारात्मक रवैया रहा। उन दोनों ने हम लोगों को उम्मीद जगाई है और मतलब आश्वासन भी दिया एक तरह से कि हम आप सब सब लोगों के साथ कुछ गलत नहीं होने देंगे और आपकी भर्ती भी बाकी भर्तियों के साथ में पूरी करवाने का प्रयास करेंगे। अब बाकी देखते हैं प्रोसेस क्या है, हम लोग लगातार कोशिश में हैं और बार बार मिलते रहेंगे, देखेंगे इस चुनाव से पहले हम अपने रिजल्ट ले लें।
कितने समय का दिन समय दिया गया है, दिनों का समय दिया अभी आप?
समय तो अभी उन्होंने बोला है कि देखिए हम बात करते हैं। अभी एक्चुअली क्या है, उन्होंने अभी कल तो शपथ ग्रहण के पदभार लिया है, उसके बाद में फिर अभी स्टाफ से भी इनका नहीं पूरा प्रोसेस नॉलेज में आया है। अभी मीटिंग है, आज भी मीटिंग चल रही है, उसमें फीडबैक लेंगे पूरा भर्तियों के मैटर में क्या चल रहा है और फिर pharmacist के मैटर में क्या है, डिपार्टमेंट क्या फीडबैक देता है, और फिर हमने अपनी बात रखी है। फिर दोनों को जैसे देख के क्या सामंजस्य बैठता है, क्या रास्ता निकलता है, उस हिसाब से वो तो हमको आश्वासन तो दिया है, पूरा भरोसा भी है, संवेदनशील सरकार है, उम्मीद थी इसीलिए सरकार को लाया गया है, तो न्याय पूरी तरह से होगा।
pharmacist भर्ती जो है लगातार मांग कर रहे हैं, उनको उम्मीद जगी है अब, क्योंकि सीएम भजनलाल शर्मा की सरकार बन चुकी है, संवेदनशील सरकार बता रहे हैं। सर, कहाँ से आए आप?
मैं सर झुंझुनू से हूँ, मेरा नाम पंकज लमोरिया है और हम ये कहना चाह रहे हैं कि जो 10 साल से जो pharmacist यहाँ पे संविदा पे लगे हैं, फ्रेशर्स भी हैं, बाकी सभी जो हैं वो गवर्नमेंट की जो इनकी जो प्रोसेस होती है उसी से लगे हुए हैं। 10 साल 10 साल से कार्यरत हैं सर और सभी ऑलमोस्ट ये मान लीजिए कि दस हज़ार पे संविदा पे काम कर रहे हैं सर और सरकार की योजना को इन्होंने आगे बढ़ाया है। अब हम जो आज सरकार से मिले हैं उसमें हमारे सीएम साहब ने हमारे को आश्वासन दिया है कि आप लोग सही हो, आप हमारे लिए वो अच्छे, मतलब टाइम तो उन्होंने नहीं दिया, लेकिन उसके लिए वो ये बोल रहे हैं कि जल्द से जल्द आपके लिए सकारात्मक रवैया है वो हमारा होगा। और जो हम एक परसेंट लोग जो भर्ती को अटकाना चाहते हैं वो निन्यानवे परसेंट जो हम सही लोग हैं उनके साथ न्याय हो और जो ओवरेज होने की कगार पे हैं उनको बचाया जा सके, क्योंकि बहुत सारे लोग जो 50 प्रतिशत इस भर्ती में जो 10 साल से गुजर रहे हैं उनके पास इस भर्ती के लिए दूसरा ऑप्शन नहीं है सर।
क्या उम्मीद लगती है आपको कि सरकार आपकी मांगे मानेगी?
सर, जीरो टॉलरेंस सरकार है और हम सरकार से उम्मीद करते हैं कि जल्द से जल्द pharmacist भर्ती को पूरा करेगी और हम जो pharmacist जो जितने जो तीन हज़ार सड़सठ की जो हमारी pharmacist की नियुक्ति है वो जल्द से जल्द सरकार हमको नियुक्ति देके हमारे को बेरोजगारी से राहत देगी। सर।
तीन हज़ार सड़सठ की जो नियुक्तियाँ पेंडिंग चल रही हैं उनको भरने की मांग यहाँ पे की जा रही है और लगातार इनको उम्मीद है भजनलाल शर्मा की सरकार से कि कहीं ना कहीं इनकी मांगों पर सहमति बनेगी। अभी हाल फिलहाल वो मिल के आए हैं अंदर स्वास्थ्य भवन में। सर, आपसे जानना चाहूँगा क्या पूरा मामला है, क्यों आप इकट्ठे हुए हैं?
सर, मैं संग, फार्मेसी संघर्ष समिति की तरफ से विकास चौधरी झुंझुनू से हूँ सर। आज सर यहाँ पर pharmacist ने सबने सीएम सर से मुलाकात की, स्वास्थ्य मंत्री सर से बात की, तो सीएम सर ने हमें आश्वासन दिया है कि ये भर्ती जल्दी से जल्दी पूरी हो जाएगी। और हमारी एक उसमें रिक्वेस्ट थी कि कुछ लड़कों ने वो पे दिया कि मतलब ये लड़की भरते हैं, कुछ फर्जी है या कुछ एक दो अभ्यर्थी हैं जो फर्जी बता रहे थे। तो हमने ये कहा कि जो राजस्थान की जो गवर्नमेंट है या राजस्थान विश्वविद्यालय के जो स्टूडेंट हैं, उन्होंने आपने सात कैडर की उन्होंने आपने प्रोविजन लिस्ट निकाल दी, जैसे ए एन एम है, जी एन एम, उन्होंने राजस्थान की निकाली है सिर्फ। तो हमने ये कहा कि सर pharmacist की भी जो भी वैकेंसी है इसमें आप राजस्थान में जो आर यू एच एस से पास आउट है या राजस्थान यूनिवर्सिटी से जो भी गवर्नमेंट अंग है उनके आप लिस्ट निकाल दो, ताकि हम भी उनके बराबर प्रोविजन लिस्ट के हकदार हों। हमारी यही प्रश्न, उन्होंने हमें आश्वासन किया दिया है कि जल्दी जल्दी राजस्थान यूनिवर्सिटी वालों की ये लिस्ट निकाल दो और बाकी की जांच करके भर्ती पूरी करो।
अगर आपकी मांगों को विचार नहीं किया गया सरकार द्वारा तो क्या रणनीति रहने वाली है?
सर, हमारे पास तो ऑप्शन ये है कि हम अनशन या धरने पर बैठेंगे और कोई ऑप्शन नहीं है हमारे पास। हमारे सर आर या पार की लड़ाई है, हम एज्ड हो चुके हैं, हम पचास परसेंट लड़के इसमें ये हैं कि उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है। वो फॉर्म दोबारा अगर फॉर्म भी खुलते हैं ना तो वो फॉर्म भी नहीं भर पाएंगे क्योंकि उनकी एज हो चुकी है। और हम हैं, हमारे पास भी कुछ नहीं है, दस दस साल से वहाँ पे ठोकरें खा रहे हैं, तो कोई ऑप्शन नहीं है इसके अलावा ये आर या पार की लड़ाई है सर। अब।
युवा लगातार मांग कर रहे हैं कि हमारी एज हो चुकी है और अगर फॉर्म दोबारा भर्ती निकलती है तो उसमें फॉर्म भी नहीं भर पाएंगे। ऐसे में संविदा कर्मियों को नियमित करने की मांग भी लगातार तूल पकड़ रही है। हमारे साथ कुछ और भी pharmacist मौजूद हैं, उनसे बात कर लेते हैं। सर, कहाँ से आए आप?
सर, मैं भरतपुर से आया हूँ। मेरा नाम पूरा मामला तो सर जैसे इन भाइयों ने बताया था वही मामला है।
क्या पूरा मामला है?
बारह साल से भर्ती लटकी हुई है, कभी कांग्रेस सरकार कभी बीजेपी सरकार में मामला लटक रहा है। लेकिन अभी जो सरकार है भजन लाल जी की, तो इसमें हमें बिल्कुल सकारात्मक दृष्टिकोण आज मुख्यमंत्री जी ने दिया है। अधिकारी भी जी भी अच्छी बातें कर रहे हैं। देखते हैं कब तक हमारे परिणाम देते हैं, नहीं देंगे तो फिर हमें अनशन और धरने पर बैठना पड़ेगा। हमारे साथ हमारे परिवार वाले भी बैठेंगे, क्योंकि हमारे पास अब खोने और पाने को कुछ बचा नहीं है। पर हमें ये उम्मीद है कि हमें बैठना नहीं पड़ेगा और मुख्यमंत्री जी और चिकित्सा मंत्री जी हमारी ये मांग पूरी करवा के रहेंगे, क्योंकि उन्होंने हमारे दर्द को समझा है और ये दर्द के लिए ही सारे लोग यहाँ पे आए हुए हैं। हम आपके चैनल के माध्यम से भी ये सरकार को बताना चाहते हैं कि प्लीज़ आप हमारी बातें सुनिए, हमें हमारी नियुक्ति दीजिए। धन्यवाद।
सर, नई नई सरकार है, नया नया मंत्रिमंडल है, नए चेहरे सामने हैं, युवा मुख्यमंत्री, तो ऐसे में क्या लगता है कि सरकार आपकी बात को मानेगी?
सर देखिए, सरकार नहीं है लेकिन मुद्दा हमारा पुराना है। जब ऐसे मुद्दे पुराने होते हैं तो सरकार को सुनना भी पड़ता है, क्योंकि केवल एक बात नहीं है, पूरे राजस्थान के लोग हैं। साढ़े चार हज़ार, डेढ़ गुना यदि कैंडिडेट करें तो साढ़े चार हज़ार और तीन हज़ार सड़सठ की बढ़ती है। तो नई सरकार भी डेफिनेटली हमारी बात सुनेगी।
बिल्कुल साफ साफ कहना है, ना किसी को पाने की चाह रही है और ना किसी को खोने का डर है। अब आर पार की लड़ाई है, देखने वाली बात अब ये होगी कि कहाँ तक सरकार इनकी मांगों को मानती है, सहमति बनाती है। सर कहाँ से आए आप?
सर मैं भवानी सिंह शेखावत बीकानेर से हूँ। जिस प्रकार मेरे सीनियर्स लोगों ने आपको बताया, इस 2013 से जो रूटीन के अंदर भर्ती है लटकी हुई है, लेकिन जिस प्रकार चुनावी कंपेनिंग में मोदी की गारंटी मोदी जी ने बोला था, उसी प्रकार सकारात्मक जवाब आज मुख्यमंत्री और चिकित्सा मंत्री के द्वारा दिया गया और उसी उन्हीं विवेक के ऊपर ही आज के अधिकारियों ने भी हमें सकारात्मक जवाब दिया है। ठीक है, उन्होंने समय पाँच दस दिन पंद्रह दिन का हम देखते हैं इस चीज़ को, तो मेरे जितने भी सीनियर्स लीडर हैं जो इन्होंने अभी कहा है कि दस या पंद्रह दिन का जो भी टाइम है हमारा मिलने का डेलीगेशन, वो अपने अधिकारियों से बात करते हैं। अगर फिर नहीं होगा तो हमारे पास ला, लास्ट हथियार है जो कार्मिक और आमरण अनशन विद फैमिली के सहित।
परिवार सहित आमरण अनशन की चेतावनी दे दी है फार्मासिस्टों ने और लगातार जो उम्मीद बनाए रखे हैं और उम्मीद है उनको अभी भी कि भजनलाल की सरकार की जो है डबल इंजन की सरकार है वो कहीं ना कहीं संवेदनशील है, जीरो टॉलरेंस की नीति पर काम कर रही है। तो साफ लगता है इनकी बातों से, इनके विचारों से, इनकी उम्मीदों से कि कहीं ना कहीं सरकार को संवेदनशील होना पड़ेगा और इनकी भर्तियों की मांग जो है लगातार उसको कहीं ना कहीं सकारात्मक रूप से देखते हुए इनकी सहमति बनानी पड़ेगी। कैमरा पर्सन रमाकांत व्यास के साथ संदीप अग्रवाल, नगरी मीडिया, जयपुर।